नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with Dk में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे दोस्तों बाल विकास के 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये भाग पाँच है। मैं पहले भाग एक, दो, तीन, चार पहले ही डाल चुका हूं। यदि उन वीडियो को आपने नहीं देखा है तो उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। साथ ही साथ दोस्तों अभी तक मैंने जितने भी वीडियो बनाए हैं उसकी प्लेलिस्ट भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप उन वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों इन प्रश्नों को लास्ट तक देखिए और लास्ट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। और अभी तक आपने दोस्तों मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो पहले subscribe कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबाइए जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, अभिभावकों को पोषण का ज्ञान कराने का सर्वोत्तम अवसर होता है। दोस्तों चार ऑप्शन है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इसमें से बताना कौन सा इसका सही आंसर है। शिक्षक अभिभावक गोष्ठी, घर घर जाकर, छब्बीस जनवरी या फिर पंद्रह अगस्त। तो इसका सही आंसर है अभिभावकों को पोषण का ज्ञान कराने का सर्वोत्तम अवसर शिक्षक अभिभावक गोष्ठी है। तो इसका सही आंसर है पहला। अगला प्रश्न है, पोषण की क्रिया को बाल विकास से संबंध करने के लिए आवश्यक है। क्या आवश्यक है? निरंतरता आवश्यक है, अनिरंतरता, एवं बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है पोषण की क्रिया को बाल विकास से संबंध करने के लिए निरंतरता की आवश्यकता है। इसका सही आंसर है पहला। अगला प्रश्न है, शारीरिक विकास के लिए निरंतरता के रूप में उपलब्ध होना चाहिए। क्या उपलब्ध होना चाहिए दोस्तों? शारीरिक विकास के लिए निरंतरता के रूप में संतुलित भोजन, उचित व्यायाम, ए एवं बी दोनों या फिर प्रोटीन। तो इसका सही आंसर है शारीरिक विकास के लिए निरंतरता के रूप में संतुलित भोजन और उचित व्यायाम उपलब्ध होना चाहिए। तो इसका सही आंसर होगा ए एवं बी दोनों। अगला प्रश्न है, अनिरंतरता का विकास प्रक्रिया में प्रमुख कारक है। बहुत ही अच्छा प्रश्न दोस्तों, जो विकास की प्रक्रिया होती है उसमें अनिरंतरता का प्रमुख कारक कौन सा है? चार ऑप्शन दोस्तों, इसमें से बताना है। साधनों की निरंतरता, साधनों की अनिरंतरता, ए एवं बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है अनिरंतरता का विकास प्रक्रिया का जो प्रमुख कारक है दोस्तों वो साधनों की अनिरंतरता है। तो इसका सही आंसर है दूसरा। अगला प्रश्न है, एक बालक को संतुलित भोजन की उपलब्धता सप्ताह में दो दिन होती है, इस अवस्था में उस बालक का विकास होगा। कैसे होगा दोस्तों? उस बालक का विकास सामान्य होगा, सर्वोत्तम होगा, धीरे धीरे होगा या फिर अनियमित होगा। तो इसका सही आंसर है इस अवस्था में उस बालक का विकास अनियमित होगा। अगला प्रश्न है, साधनों की निरंतरता में बाल विकास की गति को बनाती, कैसी बनाती है दोस्तों? साधनों की निरंतरता में बाल विकास की गति तीव्र बनाती है, सामान्य बनाती है, मंद बनाती है या फिर इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर है साधनों की जो निरंतरता होती है दोस्तों उसमें बाल विकास की गति होती है वो तीव्र बनाती है। अगला प्रश्न है, साधनों की अनिरंतरता बाल विकास को बनाती है। दोस्तों अभी हम बात करें तो साधनों की निरंतरता के बारे में इसमें तीव्र बनाती है तो इसका उल्टा हो जाएगा, साधनों की अनिरंतरता बाल विकास को मंद बनाती है। तो इसका सही आंसर है चौथा। अगला प्रश्न है, एक बालक में विद्यालय के प्रथम दिन अध्यापक एवं विद्यालय के प्रति अरुचि उत्पन्न हो जाती है तो उसका प्रारंभिक अनुभव माना जाएगा। उसका प्रारंभिक अनुभव कैसा माना जाएगा दोस्तों? चार ऑप्शन है इसमें से बताना है, तो उसका सही आंसर है उसका प्रारंभिक अनुभव दोषपूर्ण माना जाएगा। अगला प्रश्न है, सर्वोत्तम विकास के लिए प्रारंभिक अनुभव का स्वरूप होना चाहिए। कैसा होना चाहिए दोस्तों? सर्वोत्तम विकास के लिए प्रारंभिक अनुभव का स्वरूप, तो उसका सही आंसर है उसका स्वरूप सुखद होना चाहिए। अगला प्रश्न है, एक बालक प्रथम अवसर पर एक विवाह समारोह में जाता है, वहाँ उसको अनेक प्रकार की विसंगतियाँ दृष्टिगोचर होती है, तो माना जाएगा कि बालक का सामाजिक विकास होगा। कैसे होगा दोस्तों बालक का सामाजिक विकास? चार ऑप्शन इसमें से बताना है, तो इसका सही आंसर है जो बालक का सामाजिक विकास होगा दोस्तों वो मंद गति से होगा। अगला प्रश्न है, शिक्षण कार्य में बालक के प्रारंभिक अनुभव को उत्तम बनाने का कार्य करने के लिए शिक्षक को प्रयोग करना चाहिए। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, चार ऑप्शन आपके सामने इसमें से बताना है, शिक्षण सूत्रों का, शिक्षण कार्यों का, शिक्षण व्यवस्था का या फिर शिक्षण सामग्री का। तो इसका सही आंसर है शिक्षण कार्य में बालक के प्रारंभिक अनुभव को उत्तम बनाने का कार्य करने के लिए शिक्षक को प्रयोग शिक्षण सूत्रों का करना चाहिए। तो इसका सही आंसर है पहला। अगला प्रश्न है, बाल केंद्रित शिक्षा में प्राथमिक स्तर पर सामान्यतः किस विधि का प्रयोग उचित माना जाएगा? दोस्तों चार ऑप्शन इसमें से बताना है किस विधि का प्रयोग उचित माना जाएगा। बाल केंद्रित शिक्षा में प्राथमिक स्तर पर सामान्यतः खेल विधि का, प्रश्नोत्तर विधि का, कहानी विधि का या फिर इनमें से सभी का। तो इसका सही आंसर है खेल विधि का प्रयोग उचित माना जाएगा। अगला प्रश्न है, बाल केंद्रित शिक्षा का प्रमुख आधार है। बहुत अच्छा प्रश्न है, जो बाल केंद्रित शिक्षा है दोस्तों उसका प्रमुख आधार क्या है? तो इसका सही आंसर है उसका प्रमुख आधार बालक को केंद्र मानना है। अगला प्रश्न है, बाल केंद्रित शिक्षा में किसकी भूमिका गौण होती है? दोस्तों किसकी भूमिका गौण होती है बाल केंद्रित शिक्षा में? शिक्षक की, बालकों की, अभिभावक की या फिर समाज की। बहुत अच्छा प्रश्न है, तो इसका सही आंसर है बाल केंद्रित शिक्षा में शिक्षक की भूमिका गौण होती है। अगला प्रश्न है, बाल केंद्रित शिक्षा में प्रमुख भूमिका होती है। दोस्तों प्रमुख भूमिका बताना है बाल केंद्रित शिक्षा में किसकी होती है? बालक की, शिक्षक की, प्रयोग की या फिर सिद्धांत की। तो इसका सही आंसर है बाल केंद्रित शिक्षा में जो प्रमुख भूमिका होती है वो बालक की होती है। अगला प्रश्न है, बाल केंद्रित शिक्षा का उद्देश्य होता है। जो बाल केंद्रित शिक्षा दोस्तों उसका उद्देश्य क्या होता है? चार ऑप्शन है इसमें से बताना है, तो इसका सही आंसर है जो बाल केंद्रित शिक्षा का जो उद्देश्य होता है वो बालक की रुचियों का ध्यान, अंतर्निहित प्रतिभाओं का विकास और गतिविधियों का विकास, तीनों ही बाल केंद्रित शिक्षा का उद्देश्य होता है। तो इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, बाल केंद्रित शिक्षा में शिक्षा प्रदान की जाती है। जो बाल केंद्रित शिक्षा है उसमें शिक्षा किस प्रकार से प्रदान की जाती है? कविताओं के रूप में, कहानियों के रूप में, ए एवं बी दोनों के रूप में या फिर निबंध के रूप में। तो इसका सही आंसर है जो बाल केंद्रित शिक्षा है उसमें जो शिक्षा प्रदान की जाती है वो कविताओं के रूप में और कहानियों के रूप में की जाती है? तो इसका सही आंसर है ए एवं बी दोनों के रूप में। अगला प्रश्न है, बाल केंद्रित शिक्षा में प्रमुख स्थान दिया जाता है, किसको दिया जाता है दोस्तों? बाल केंद्रित शिक्षा में प्रमुख स्थान गतिविधियों को, प्रयोग को, ए एवं बी दोनों को, या फिर मानवीय मूल्यों को। तो इसका सही आंसर है जो बाल केंद्रित शिक्षा में प्रमुख स्थान गतिविधियों को और प्रयोग को दिया जाता है। तो इसका सही आंसर है ए एवं बी दोनों को। अगला प्रश्न है, प्रगतिशील शिक्षा का आधार होता है, कैसा होता है दोस्तों? प्रगतिशील शिक्षा का आधार वैज्ञानिकता होता है, तकनीकी होता है, ए एवं बी दोनों होता है, या फिर आदर्शवादिता होता है। तो इसका सही आंसर है जो प्रगतिशील शिक्षा का आधार होता है वैज्ञानिकता और तकनीकी दोनों ही होता है। तो इसका सही आंसर है ए एवं बी दोनों। अगला प्रश्न है, शिक्षा में कंप्यूटर का प्रयोग माना जाता है, जो शिक्षा है उसमें कंप्यूटर का प्रयोग किसमें माना जाता है? बाल केंद्रित शिक्षा में, प्रगतिशील शिक्षा में, आदर्शवादी शिक्षा में, या फिर प्रगतिवादी शिक्षा में। तो इसका सही आंसर है शिक्षा में कंप्यूटर का प्रयोग प्रगतिशील शिक्षा में माना जाता है। अगला प्रश्न है, शिक्षा में प्राथमिक स्तर पर खेलों का प्रयोग माना जाता है। दोस्तों चार ऑप्शन इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है बाल केंद्रित शिक्षा में प्राथमिक स्तर पर खेलों का प्रयोग माना जाता है। अगला प्रश्न है, बालकों का वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित करना उद्देश्य किसका है दोस्तों? बाल केंद्रित शिक्षा का है, प्रगतिशील शिक्षा का है, एवं बी दोनों का है, या फिर प्रगतिवादी शिक्षा का है। तो इसका सही आंसर है बालकों का वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित करना बाल केंद्रित शिक्षा का और प्रगतिशील शिक्षा का उद्देश्य है। तो इसका सही आंसर है ए एवं बी दोनों का। अगला प्रश्न है, शिक्षण प्रक्रिया में शिक्षण यंत्रों का प्रयोग किसकी देन माना जाता है? किसकी देन माना जाता है? प्रगतिवादी शिक्षा की, आदर्शवादी शिक्षा की, प्रगतिशील शिक्षा की, या फिर नैतिक शिक्षा की। चार ऑप्शन है। तो इसका सही आंसर है शिक्षण प्रक्रिया में शिक्षण यंत्रों का प्रयोग प्रगतिशील शिक्षा की देन माना जाता है। अगला प्रश्न है, समाज में अंधविश्वास एवं रूढ़िवादिता की समाप्ति के लिए आवश्यक है, क्या आवश्यक है दोस्तों? प्रगतिवादी शिक्षा है, आदर्शवादी शिक्षा है, प्रगतिशील शिक्षा या फिर बाल केंद्रित शिक्षा है। तो इसका सही आंसर है समाज में अंधविश्वास एवं रूढ़िवादिता की समाप्ति के लिए प्रगतिशील शिक्षा की आवश्यकता है। अगला प्रश्न है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को प्रभावी बनाना उद्देश्य किसका है दोस्तों? बाल केंद्रित शिक्षा का है, प्रगतिशील शिक्षा का है, ए एवं बी दोनों का है, या फिर नैतिक शिक्षा का है। तो इसका सही आंसर है जो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को प्रभावी बनाना उद्देश्य है वो बाल केंद्रित शिक्षा का और प्रगतिशील शिक्षा का उद्देश्य है। तो इसका सही आंसर है ए एवं बी दोनों का। अगला प्रश्न है, शिक्षण अधिगम सामग्री में प्रोजेक्टर, दूरदर्शन एवं वीडियो टेप का प्रयोग करना प्रमुख रूप से संबंधित है बाल केंद्रित शिक्षा से, प्रगतिशील शिक्षा से, आदर्शवादी शिक्षा से या फिर प्रगतिवादी शिक्षा से। तो इसका सही आंसर है शिक्षण अधिगम सामग्री में प्रोजेक्टर, दूरदर्शन एवं वीडियो टेप का प्रयोग प्रगतिशील शिक्षा से प्रमुख रूप से संबंधित है। अगला प्रश्न है, बाल केंद्रित शिक्षा में एवं प्रगतिशील शिक्षा में पाया जाता है। दोनों में बताना दोस्तों क्या पाया जाता है, बाल केंद्रित शिक्षा में और प्रगतिशील शिक्षा में। तो इसका सही आंसर है दोनों में घनिष्ठ संबंध पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, विशेष बालकों के लिए उनकी शैक्षिक आवश्यकताओं की पूर्ति की जाती है प्रगतिवादी शिक्षा में, आदर्शवादी शिक्षा में, मूल्यवादी शिक्षा में या फिर बाल केंद्रित शिक्षा में। तो इसका सही आंसर है विशेष बालकों के लिए उनकी शैक्षिक आवश्यकताओं की पूर्ति बाल केंद्रित शिक्षा में की जाती है। अगला प्रश्न है, पाठ्यक्रम विविधता देन है किसकी है? बाल केंद्रित शिक्षा की, प्रगतिशील शिक्षा की, ए एवं बी दोनों की या फिर नैतिक शिक्षा की। तो इसका सही आंसर है पाठ्यक्रम विविधता बाल केंद्रित शिक्षा की और प्रगतिशील शिक्षा की देन है। तो इसका सही आंसर है ए एवं बी दोनों। अगला प्रश्न है, छात्रों के सर्वांगीण विकास का उद्देश्य निहित है किसमें है? बाल केंद्रित शिक्षा में है, प्रगतिशील शिक्षा में है, ए एवं बी दोनों में है या फिर नैतिक शिक्षा में। तो इसका सही आंसर है छात्रों में सर्वांगीण विकास का उद्देश्य बाल केंद्रित शिक्षा में और प्रगतिशील शिक्षा में निहित है। तो इसका सही आंसर है ए एवं बी दोनों में। अगला प्रश्न है, स्किनर के अनुसार वृद्धि एवं विकास का उद्देश्य है क्या है दोस्तों उद्देश्य स्किनर के अनुसार? तो इसका सही आंसर है स्किनर के अनुसार वृद्धि एवं विकास का उद्देश्य प्रभावशाली व्यक्तित्व है। अगला प्रश्न है, परिवर्तन की अवधारणा संबंधित है किससे है? वृद्धि से है, विकास से है, ए एवं बी दोनों से है या फिर मूल्यों से है। तो इसका सही आंसर है परिवर्तन की अवधारणा वृद्धि से और विकास से संबंधित है। तो इसका सही आंसर है ए एवं बी दोनों से। अगला प्रश्न है, वृद्धि एवं विकास का ज्ञान एक शिक्षक के लिए क्यों आवश्यक है? क्यों आवश्यक है दोस्तों वृद्धि एवं विकास का ज्ञान एक शिक्षक के लिए? तो इसका सही आंसर है बालक के सर्वांगीण विकास के लिए वृद्धि एवं विकास का ज्ञान एक शिक्षक के लिए आवश्यक है। अगला प्रश्न है, क्रोगमैन के अनुसार वृद्धि का सही है। क्रोगमैन के अनुसार बताना दोस्तों वृद्धि का क्या सही है? तो इसका सही आंसर है क्रोगमैन के अनुसार वृद्धि का जैविकीय नियमों के अनुसार वृद्धि, संयम नहीं है दोस्तों, नियम है यहाँ पर। तो इसका सही आंसर है पहला जैविकीय नियमों के अनुसार वृद्धि। अगला प्रश्न है, सोरेन्स के अनुसार वृद्धि सूचक है किसकी सूचक है दोस्तों सोरेन्स के अनुसार? तो इसका सही आंसर है सोरेन्स के अनुसार वृद्धि गुणात्मक का सूचक है। अगला प्रश्न है, सोरेन्स के अनुसार वृद्धि मानी जाती है, कैसी मानी जाती है सोरेन्स के अनुसार वृद्धि? तो इसका सही आंसर होगा सोरेन्स के अनुसार वृद्धि परिवर्तन का आधार मानी जाती है। अगला प्रश्न है, गेसेल के अनुसार संकुचित दृष्टिकोण है। तो इसका सही आंसर है जो गेसेल के अनुसार संकुचित दृष्टिकोण वृद्धि का है। अगला प्रश्न है, गेशेल के अनुसार व्यापक दृष्टिकोण है। चार ऑप्शन है दोस्तों, इसमें से बताना है विकास का है, वृद्धि का है, ए एवं बी दोनों का है, फिर सामाजिक विकास का है। तो इसका सही आंसर है गेसेल के अनुसार व्यापक दृष्टिकोण विकास का है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य गेसेल के विकास के अवलोकन रूपों से संबंधित है? चार ऑप्शन है दोस्तों, इसमें से बताना है। तो इसका जो सही आंसर होगा, जो गेसेल के विकास के अवलोकन के दोस्तों तीन रूप होते हैं, कौन कौन से होते हैं? शरीर रचनात्मक, शरीर क्रिया विज्ञात्मक और व्यवहारात्मक। ये तीनों ही विकास के अवलोकन के तीन रूप है और ये इसी से संबंधित है। तो इसका सही आंसर है इनमें से सभी। अगला प्रश्न है, विकास के अनुरूप व्यक्ति में नवीन योग्यताएं एवं विशेषताएं प्रकट होती है, यह कथन है, यह कथन किसका है? तो यह कथन हरलॉक का है। अगला प्रश्न है, अभिवृद्धि वृद्धि की प्रक्रिया चलती है। दोस्तों जो प्रश्न आने वाले हैं, यदि आपने अभिवृद्धि और विकास में अंतर पढ़े हैं तो आप इन प्रश्नों का बहुत आसानी से आंसर दे सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर बताना है, अभिवृद्धि वृद्धि की प्रक्रिया चलती रहती है, तो ये गर्भावस्था से लेकर प्रौढ़ावस्था तक चलती है। अगला प्रश्न है, अभिवृद्धि में होने वाले परिवर्तन होते हैं। अभिवृद्धि में जो होने वाले परिवर्तन है वो कैसे होते हैं? शारीरिक होते हैं, मानसिक होते हैं, सामाजिक होते हैं या फिर नैतिक होते हैं। तो इसका सही आंसर जो अभिवृद्धि में दोस्तों परिवर्तन होते हैं वो शारीरिक होते हैं। अगला प्रश्न है, अभिवृद्धि में होने वाले परिवर्तन होते हैं। प्रश्न वही हैं पर आपके चार ऑप्शन बदल दिए गए हैं। मात्रात्मक होते हैं, गुणात्मक होते हैं, ए एवं बी दोनों होते हैं, फिर नैतिक एवं मानवीय होते हैं। दोस्तों जो अभिवृद्धि में जो परिवर्तन होते हैं वो मात्रात्मक होते हैं। अगला प्रश्न है, अभिवृद्धि में होने वाले परिवर्तन होते हैं कैसे होते हैं? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है अभिवृद्धि में होने वाले परिवर्तन रचनात्मक होते हैं। अगला प्रश्न है, अभिवृद्धि का क्रम मानव को ले जाता है, किस ओर ले जाता है दोस्तों अभिवृद्धि का क्रम मानव को? तो इसका सही आंसर है अभिवृद्धि का क्रम मानव को वृद्धावस्था की ओर ले जाता है। अगला प्रश्न है, अभिवृद्धि कहलाती है, जब अभिवृद्धि है तो क्या कहलाती है? कोशिकीय वृद्धि कहलाती है, अकोशिकीय वृद्धि कहलाती है, ए एवं बी दोनों कहलाती है, पर शारीरिक विकास कहलाती है। तो इसका सही आंसर है जो अभिवृद्धि होती है दोस्तों वो कोशिकीय वृद्धि कहलाती है। अगला प्रश्न है, अभिवृद्धि एक धारणा है, नैतिक है, मानवीय है, आदर्शवादी है या फिर संकीर्ण है। तो इसका सही आंसर है जो अभिवृद्धि होती दोस्तों वो संकीर्ण धारणा कहलाती है। अगला प्रश्न है, अभिवृद्धि का संबंध है, जो अभिवृद्धि है उसका किससे संबंध है? शारीरिक परिवर्तन से, सामाजिक परिवर्तन से, मानवीय परिवर्तन से या फिर मूल्य परिवर्तन से। चार ऑप्शन है दोस्तों, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है जो अभिवृद्धि का संबंध होता है वो शारीरिक परिवर्तन से होता है। अगला प्रश्न है, विकास की प्रक्रिया चलती है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, तो आपको सभी को पता होगा कि कब से कब तक चलती है विकास की प्रक्रिया। तो इसका सही आंसर है जो विकास की प्रक्रिया होती है दोस्तों गर्भावस्था से लेकर जीवन प्रयत्न चलती है। अगला और लास्ट प्रश्न है, विकास की प्रक्रिया में होने वाले परिवर्तन माने जाते हैं शारीरिक, मानसिक, सामाजिक या फिर इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर है जो विकास की प्रक्रिया में होने वाली परिवर्तन शारीरिक, मानसिक और सामाजिक तीनों ही विकास की प्रक्रिया में होने वाले परिवर्तन माने जाते हैं। तो इसका सही आंसर है इनमें से सभी। तो दोस्तों आज के जो पचास प्रश्न हैं वो आपको कैसे लगे प्लीज़ मेरे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अभी तक दोस्तों मेरे चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबाइए जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।